भूले भाले किसान अधिक उत्पादन के लालच में फस कर रासाइने खादवा कीट नाशकों का प्रियोग करने लगे। बैलों की जगा ट्रैक्टर से जुताई होने लगी। शुरुवात में कम रासाइने खादों के प्रियोग से अधिक उत्पादन हुआ। धीरे धीरे रासाइने खादों के प्रियोग के कारण भूमी की उर्वरा शक्ति छीन होने लगी। जिसकी वजह से उत्पादन घटने लगा। तथा फसले कमजोर होने लगी। फसलों के कमजोर होने के कारण उनमें रोग वकीट लगने लगे रोग वकीटों से फसल की सुरक्षा के लिए और अधिक केटनाशकों का प्रियोग होने लगा एक तरफ ज्यादा उत्पादन के लिए अधिक रासाइने खादों का प्रियोग होने लगा वहीं दूसरी तरफ फसलों को रोग वा कीटों से बचाने के लिए अधिक विशाक्त कीट नाशकों का प्रियोग बढ़ गया जिसके कारण उत्पादन लागत बढ़ी और किसान को लाब कम होने लगा बलकि छोटे किसान कर्ज में डूबने लगे धीरे धीरे भूमी की उर्वरा शक्ती क्षीन होने से भूमी बंजर होने लगी रसायने खाद वा कीट नाशकों के कारण खादान भी विशाक्त हो गए तथा जलवाईयू भी प्रदुशित हो गई जिसके कारण मानव पशु पक्षियों के स्वास्थे पर प्रतिकूल प्रभाव पड़ा जिसका परिणाम आपकी सामने है मानव स्वास्थे पर रसायने खादों के पढ़ने वाले प्रभाव को आप ऐसी समझे जब किसान फसल में रसायने खाद डालता है तो रसायनिक खाद में उपस्थित विशाक्त रसायन जल में घुल कर सबसे पहले जल को प्रदुशित कर भूमी के अंदर उपस्थित केचुए वा सूक्ष्म जिवानों को मार देता है ये बात सभे किसान अच्छी तरह से जानते हैं कि केचुए वा अन्य सूक्ष्म जिवानों भूमी की उरवरा शक्ती को बढ़ाने के लिए अति आवश्यक होते हैं विशाक्त रसायन के कारण इनकी मृत्यू हो जाने से भूमी की उर्वरा शक्ती नर्ष्ट हो जाती है तथा भूमी कठोर होकर बंजर होने लगती है रसायने खादों के विशाक्त रसायन पानी के माध्यम से अन्य खनीजों के साथ फसल के अंदर पहुँच कर फसलों को विशाक्त बना देते हैं बाद में जब खादान के रूप में मनुष्य या अन्य पशूइने खाते हैं, तो ये विशाक्त रसायन मानव स्वास्थे पर बहुत ही बुरा प्रभाव डालते हैं, तथा मनुष्य के अंदर तरहां-तरहां के रोग उत्पन करते हैं। जब हम जविख खाद का प्रियोग भूमी पर करते हैं, तो जविख खाद पानी में मिलकर पानी को प्रदूशित नहीं करती। बना रहता है और फसले मजबूत होती हैं। फसलों को रोग एवं कीटों से बचाया जा सकता है। गौमूत्र एवं अन्य प्राकरते कौशधियों के मिश्रण के छिड़काव से फसलों का कम लागत में बचाव हो जाता है। तथा वातावरण पर भी कोई दुश्परभाव नहीं पड़ता। यहां हम आपको तालिकाबत तरीके से दूनों के लागता है।